दोस्तों, आप देख रहे हैं Shihab Tv, मैं अतीक खान। आज हम बात करेंगे वसीम रिजवी, उसके पीआईएल और कुरान शरीफ की। देखिए, होता यह है कि पीआईएल फाइल की जाती है कुरान शरीफ की 26 आयतों को डिलीट करवाने के लिए। ये पीआईएल क्या होता है, पहले सबसे पहले इसको समझना बहुत ज़रूरी है। पीआईएल है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। अगर किसी का राइट्स का वायलेशन होता है, किसी के हक का वायलेशन होता है, तो वो आदमी सुप्रीम कोर्ट में अपना राइट को रिज्यूम करवाने के लिए एक केस दर्ज करवा सकता है। उसको लोकस का कहा जाता था, जो खुद के लिए किया जा सकता था, लेकिन अब इस रूल को चेंज कर दिया गया। अब किसी का भी राइट्स का वायलेशन होगा तो आप सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं, उसको पीआईएल किया कहा जाता है। पीआईएल फाइल करने के लिए सबसे पहले जो आदमी पीआईएल फाइल कर रहा है, उसकी क्रेडिबिलिटी, उसके क्रेडेंशियल्स, ये सारी चेक होती हैं कि वो किसी अपने पर्सनल फ़ायदे के लिए, पॉलिटिकल फ़ायदे के लिए तो नहीं आया है, ये लोगों के फ़ायदे के लिए आया और ये लोगों को, लोगों के लिए इस शख्स ने कितना काम किया है। तो आइए, वसीम रिजवी ने जो छब्बीस आयतों को डिलीट करने के लिए पीआईएल फाइल किया है, उस पीआईएल फाइल करने के पहले वसीम रिजवी, वसीम रिजवी को समझते हैं कि वो वसीम रिजवी कितना आज तक लोगों के लिए काम किया, कितना अपनी जमात के लिए काम किया और कितना मुसलमानों के लिए या देश के काम आया। देखिए, वसीम रिजवी को अगर जानना है तो 2019 में वसीम रिजवी ने मदरसों के खिलाफ एक बात कही थी कि सारे मदरसों को बंद कर देनी चाहिए, मदरसों के अंदर आईएसआईएस की ट्रेनिंग दी जाती है, टेररिज्म फैलाया जाता है। फिर उसके बाद 2019 में जब लोकसभा का इलेक्शन था तो वसीम रिजवी ने एक स्टेटमेंट दिया था कि अगर नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री नहीं बनते हैं तो मैं राम मंदिर के सामने जाकर खुदकुशी कर लूँगा। और वही वसीम रिजवी पर शरद शुक्ला ने केस किया, प्रियंका गांधी के बारे में अभद्र टिप्पणी किया था इन्होंने, तो उनके ऊपर केस कर दिया। ठीक है, और नवंबर 2020 में सीबीआई ने एक केस दायर किया illegal sale, purchase and transfer of Waqf property. Shia Waqf board के मेंबर थे और उन्होंने वक्फ प्रॉपर्टी की इलीगल सेल, ट्रांसफ़र और परचेजिंग करना शुरू कर दिया। सो ये इतना काम करते हैं, देश हित में कितना काम किया वो तो आपको समझ में आ गया होगा, कितना अपने लोगों के लिए काम किया वो भी समझ में आ गया होगा, और इस आदमी की क्रेडिबिलिटी भी समझ में आ गई, चमचागर चमचागिरी भी समझ में आ गई होगी। सी देखिए, आइए पीआईएल तो हम फाइल हो गया, लेकिन पीआईएल इस बेस पर फाइल किया गया कि 26 आयतें जो टेररिज्म को बढ़ाती है या सिविल वॉर की तरफ लेकर जा रही हैं। तो पिछले 1400 सालों से कुरान शरीफ पढ़ी जा रही है, पूरी दुनिया में पढ़ी जा रही है, और टेररिज्म का जो टर्म आया वो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे अटैक होने के बाद टेररिज्म को लोगों ने समझना शुरू किया, जिसकी डेफिनेशन आज तक किसी लॉ ने नहीं दिया। सो वसीम रिजवी ने टेररिज्म का कौन सा डेफिनेशन पढ़ा है, कहाँ से पढ़ा है, और वो 26 आयतें जिस कुरान से पढ़ लिया उन्होंने, क्योंकि हम भी कुरान पढ़ते हैं, बचपन से हमें भी कुरान पढ़ाया गया, हमारे घर में भी हमारे बाप दादा ने भी कुरान पढ़ा, किसी ने भी टेररिज्म नहीं सीखा। अगर वसीम रिजवी ने टेररिज्म सीखा है तो मेरे ख्याल से वसीम रिजवी ने कोई गलत कुरान पढ़ लिया है। उनको सही कुरान पढ़ने के लिए मदरसे तक जाना ज़रूरी है, जबकि वो मदरसे नहीं जाएंगे क्योंकि उन्होंने वक्फ की प्रॉपर्टी चोरी करने का काम किया है। चोर और क्रेडेंशियल जिनका खुद खराब हो वो सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल फाइल करते हैं। देखिए आगे हम समझते हैं कि आईपीसी इंडियन पिनल कोड के अंदर सेक्शन 96 टू 106 ये जो है ये सेल्फ डिफेंस के लिए राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस की बात करता है, जिसका सेक्शन 96, मैं पूरे एक्ट की बात नहीं करूंगा, सिर्फ सेक्शन 96 की बात करूंगा। इसमें लिखा है nothing is an offence which is done in the exercise of right of private defence, यानी कोई इसमें ऑफेंस वाली बात नहीं अगर कोई शख्स अपने प्राइवेट डिफेंस के लिए बात करता है। सो कुरान की कुछ आयतों में भी प्राइवेट डिफेंस की बात की गई है। जिन 26 आयतों की बात कर रहे हैं उन 26 आयतों को वो समाज के सामने रखें, और अगर ये प्राइवेट डिफेंस की बात है, इस चीज़ को बिना समझे उसको डिलीट करने की बात करते हैं, तो ये मेरे राइट्स का वायलेशन है। ये मेरा fundamental right article number twenty five to twenty five to thirty जो आ, मेरा राइट है, राइट टू रिलीजन मेरा है, मेरे स्क्रिप्चर्स जो माइनॉरिटी के स्क्रिप्चर्स हैं कुरान शरीफ है उसमें का एक स्क्रिप्चर है, इसको हनन और इसको वायलेट करने की बात करते हैं वसीम रिजवी। और वसीम रिजवी का पागलपन तो लोगों के सामने आ गया, उनके घर वालों ने उन, उनसे ताल्लुक़ तोड़ दिया, शिया बिरादरी ने जो अहले तशी हजरात हैं उन, उनको जमात से ही निकाल दिया, यानी वो ना घर के रहे ना घाट के रहे, अब उनका कुरान से कोई ताल्लुक़ भी नहीं है। और इन्होंने जो PIL फाइल किया, ये PIL अल्लाह ताला के यहाँ पर दर्ज भी कर ली गई और इसका जवाब इंशाअल्लाह अल्लाह ख़ुद देगा, क्योंकि अल्लाह ने खुद फरमाया कि मैं अपनी कुरान की हिफाजत खुद करूँगा। और साथियों, जिस वकील ने इस PIL को ड्राफ्ट किया, उस वकील ने इतने मिस्टेक्स किए हैं, वो मुझे लगता है कि वसीम रिजवी से भी ज़्यादा बड़ा पागल था जिस लॉयर ने इसको ड्राफ्ट किया है। और मैं देश के तमाम लोगों से कहता हूँ कि ऐसा जो इस वकील को आप पहचान लो और इसको एक केस नहीं देना, क्योंकि इतनी मिस्टेक्स कर रहा है, इतना आ, इतनी मिस्टेक्स तो एक लॉ का स्टूडेंट भी नहीं करता। हम जैसे लोग जो लॉ की किताबों को थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहते हैं, सेक्शंस वगैरह पढ़ते रहते हैं, यहाँ वहाँ से सीखते रहते हैं, तो भी हमें इतनी समझ आ गई कि PIL होता क्या है, PIL को ड्राफ्ट करने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। और अगर वसीम रिजवी और उनके लॉयर को PIL समझ में नहीं आता, पार्ट थ्री चैप्टर नंबर ट्वेंटी नाइन एम लक्ष्मीकांत की किताब है। देखिए ये एम लक्ष्मीकांत की, इसको PIL चैप्टर को पढ़ो, थोड़ा सी अकल आएगी और आप PIL को समझेंगे। PIL फाइल करना ये नहीं होता है कि आप उठ गए सुप्रीम कोर्ट में चले गए, और सुप्रीम कोर्ट इतना फ्री नहीं है कि आपकी इस घटिया हरकत को एड्रेस करेगा। मुझे पूरा यकीन है कि PIL जो है सुप्रीम कोर्ट रिजेक्ट कर देगा और इसके ऊपर एक स्ट्रिक्ट एक्शन भी लेगा, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी इसके ऊपर कहीं ना कहीं स्ट्रिक्ट रवैया दिखाएगी, क्योंकि इससे पहले भी कोलकाता हाई कोर्ट के अंदर कुरान शरीफ को लेकर ऐसी हरकतें की गई थी और वहाँ पर उन्हें आ, कोर्ट से और गवर्नमेंट की तरफ से बड़ी झटकार और फटकार मिली थी। सो वसीम रिजवी ने जो 26 आयतों को डिलीट करने का PIL फाइल किया, ये PIL अल्लाह की अदालत में दर्ज हो चुका है, एक्सेप्ट हो चुका है। अब अल्लाह उसकी PIL के एवज़ में उसके साथ क्या इंसाफ करता है, ये देखने वाली बात होगी। और हमें चाहिए, मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा तमाम अपने नौजवान साथियों से और मुसलमानों से और देश के लोगों से, क्योंकि ये देश का मसला है, देश में शांति बनाए रखें। इस जैसे ना, नाकिस दिमाग के लोग जो कम अकल लोग हैं, बदबख्त लोग हैं, ये सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट जो है वहाँ पर बैठे हुए सारे लोग जो हैं वो लिटरेट हैं, समझदार हैं, उस पीआईएल को ज़रूर रिजेक्ट कर देंगे और हमें कानूनी दायरे में रहकर, कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क में रहकर वसीम रिजवी का विरोध करना है और देश में एकता अखंडता बनाए रखना है। जय हिंद।